पैस्बूक को और चलाता है थाथ का निकट दीशिए और वर्षप को और चलाता है शारे चलाते हैं वर्षप पैस्बूक अच्छा ये बताईंगे इंटरनेट को सभी जाते हों लेज़़ाब तो इंटरनेट में सर्कार केहीज़िया है वो कितने लोग देखते हैं? सब्सक्राद 하지 के बताना सिथ दो किन वो देख देखते हैं इस यो सर्कार की है जो इसने चुरुआत है इत देखते है है। आइडिया से मोहारे माइदी में कोई या आइटा है तो हमने उसको implement करना अपके second stage पर, तो हो कैसे करेंगे हमें, क्योंकि हमाले पास awareness नहीं है, ideas को है, ideas को सबके पास हो पर हमें यह करना है, वो करना है, पर उसके कैसे करना है, सरकार्थी क्या क्या लेतिया है, funding कैसे मिलेगी आपको, registration कैसे होंगे आपके, वो awareness नहीं है, तो business का रूल है, सबसे बहुत है, आप अपने आपको अधेर कीतिये, सरकार की नीतियों के, कागया सरकार की नीतिया सब्रेंगों, आप internet से आईए, रेंगेंट पीतिये, जो भी सरकार की नीतियों को देखी है, day by day उते अधेश्मेंस की होती है, मैं ये NSIC में प्रवंतिक के तोर के कारिय लाद हूँ, हमारी को organization है 1955 से, MSME की promotional growth में लगी हुई है, मैं सबसे नहीं को आप लोगों से माफी पांगने करूंगा की हमें जो समय दिया यहां वो ये बारा बज़े का सब्सक्राइब अब कुछ बयासता है कि हम लोग आनी बारिक और आपको सब्सक्राइब नहीं देखाएंगे मोड़ा, इसको मैं आपको बिदीफी करूंगा, तो आपको ये किलर होना चाहिए थी MSME क्या है और इसकी प्रोफर डेफिनेशन क्या है, अभी मैं कुछ ही हैं लोग बैटों में जो ट्रेडिंग भी करते हूंगे, और जो करना जा रहे हैं दर ट्रेडिंग को ट्रेडिंग, ना तो मताबूं जो ये MSME Act है दो है याच है, ये सिफ मैनुफेक्ट्रिंग और सर्विस इंडस्टीज के लिए हैं, ट्रेडिंग की लिए अभी इस Act के तहप कोई करते ही नहीं है, मैनुफेक्ट्रिंग की डेफिनिशन माइक्रो में है, अगर आपकी इन्वेस्टमेंट मशिनरी पर 25 लाइट तक है तो आप माइक्रो क पांच करोर तक अगर आपकी इन्वेस्टमेंट है मशिनरी पर, तो आप स्मोज क्याटेग्री में और 5 करोर तक अगर आप मिलियर क्याटेग्री आए और service category जो इसकी other definition है, इसमें हम मश्रीरी भर यूज नहीं करते हैं, हम करते हैं कि equipment, जैसे construction companies होगी, IT companies होगी, इसमें equipment जो यूज होगी, बहुते हैं, उसमें investment अप्टू 2 करोड है, वो आपकी small category है, वो 10 lakhs है, वो आपकी micro category है, हमारी NSICP, एक scheme है, single point registration scheme, कुछ उतियों को बता होगा, और बहुत सारे इसको aware भी होगा, देखें, सरकार की एक प्रिक्रिया होती है, performance में, चाहे हो, रेल में हो, defense हो, कोई भी development हो, उसकी बदपक्षेशित होती है, और effect system होता है, tentering system, ये tenter लोग करते हैं, और आपको tenter में participate करना परता है, जिसका L1 आता है, रेख, उसी का होटेशित आवाड होता है, बड़ इसमें एक सबसे बड़ी चीज क्या है, कि जब भी आप tenter में participate करेंगे, तो हर एक tenter में आपको EMD लगाने पड़ेगी, इसे बोलते हादने सिमनी deposit, अगर आप micro-election team list है, छोपे-छोपे लपार हैं, अगर आप tenter में participate करेंगे, और EMD लगाएंगे, आप देखिए आपकी working capital हो जाती है, आप कितना आप tenter में participate कर पाईगे, तो सरकार ने इसकी growth करने के लिए, proportion करने के लिए, एक scheme बनाए, single goal registration scheme, आप अगर, इस, इस इसकी intent, LSIC में registration करवा सकते हैं, registration करवाने के बाद, आप all over ही लिया, जितने भी center government, PSU रहें, या center government departments हैं, आप उसमें dental management करेंगे, आपको वो EMD नहीं लगेती, आपको EMD exception मिलेगा, और मैं बना देता हूँ, इसमें, जो special categories हैं, SPST and women categories, SPST categories के लिए, इसमें NSIC कोई charge नहीं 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 था, ये three of cost है, general categories के इस, इसमें fees, आप देखिए कि 10,000 से तक है, one extra maximum position है, जो SPST categories के लिए, इस three of cost है, ये इसमें का सबसे बढ़ा पाइदा होता है, और जो NSIC के साथ एक बाद registration होज़ें, तो आपको department easily tender avoid करता है, तो हमारी इसमें एक third party inspection हो जाता है, हम आपको आपके पुबे retention लगा के उसमें, आपको setting पे इसू करते हैं, इसमें जब भी आप department कर रहेंगें, आप देखाएंगे कि इस आप उन्टो एड़े से इसमें रिसकर है, तो आपको वो tender amount easily हो जाता है, परवाइड की आपका rate L1 हो, और इसमें SCS के लिए 4% का आपको रिजन को रखा क्या है, देखिए जब से बड़ी, मैं एक्जामपल देखू, railway की procurement एक साथ की च्टेगरी बर 20,000 क्रोड से आपकी procurement है, उसमें 20% railway को माइक्रो स्मॉल एक्रवाइड की से प्रिटोर करना है हाँ और 4% एजब रखा किया है, SPS के लिए, जो की railway भी अभी 4% नहीं कर पा रहे है, तो मैं चाहूंगा कि आप railway में काफी प्रिक्रोट्स आप प्रिक्रोट्स जाए जाए नाश पूटे चोटे चोटा आईकम बनादे, पूल आज़ी पनादे, तो इस प्रेक्स पर नावे हिसे का थाओ होता है, तो आप उसमें, आप बढाईए, MSIC का registration देते ए और उसमें पारिक्ट्पेंट देते है, दूसरा हम प्रफ़ा इस्पीम है Special Marketing Assistance School और SCST कैटेगरी सेगें हमारों में Domestic Activision समफिती है International Activision समफिती है आप देगी कि जो भी Activision नाव पाजिपेट तरते हैं जन्रल केजर की कैटेगरी वालेंगा रोमें कैटेगरी वालेंगा 500 औरी जन्रल केटेगरी में 116 35 125 Sun 115 100 10 modelo केटेगरी Пр Essence 14 le 2 ऐसी खेटेगरी है उसमें जोadasी है 100000 आप के जो बेवार हैं आपकें देटीपिशिन इन्योक्त ये प्रोड़क्ट नेशनल और इंटरनेशनल, NSIC इसमें कोई चार्ज निया देती, ये सारा पुरी दो प्रोस्ट है, आपके लिए, तो मैं चाहबता कि आप NSIC की वेश्टाइट है, NSIC, आप दिखनी सकते, NSIC.gov.donate, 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 ns तो स्कीम्स में जाईएगा, इसमें आप स्कीम्स में जाईएगा तो उसमें आपको एक्टिविशन की डिले आपको एक्टिविशन की डिले आपको हमारी एक्टिविशन कहां कहां ड़नी है, तो आप इसमें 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 इसम पुद्योग अधार Memorandum बता है ना सभी को, आख कड़े के जिसको बता है, अभी सभी को अभे लिए, दिखिए, गॉवर्मेंट की कोई भी इसकी पाने के लिए, आपको एक रिस्रिक्षन करवाना पड़ेगा, जिसको बता है, पुद्योग अधार Memorandum. MSME Accumant की प्रफुशन है, जिसके पास तुद्योग अधार Memorandum में लिए आप, UAM बोट ने दो जोगा, और ये ओनलाइन बता है, इसमें उसे पांच मेंट अलगने हैं, बतने हैं और इसका कोई चार्ज नहीं है, सुछिव, बेपसाइट ऐसी है, आपसे चार्ज करेंगेंग ये वह आपके रिष्टेशन हो गया, आपको कोई भी सप्सिदी ये निये है, गवर्मेंट में, NSIC में, तो आपके पास उध्योग दार प्रफुशन होना आनिवारिया है, रिष्टेशन नमर साथ के साथ में जाता है, वो NSIC में आप रिष्टेशन होगा है, तो उसके बेस में आपके बेसरे आपके रिष्टेशन होगा, और आपके रिष्टेशन होगे हैं, तो आपके बढ़वा लेजेगे, वो इस ब्यासाइच में इसली बढ़ जाता है, कर दो